हेलो प्यारे दोस्तों, नमस्ते, स्वागत है Didi Ki Recipe में। आज हम बनाएंगे महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा पसंद करने वाली सिंगदाने की lahsun ki chatni, जिसे दाल चावल के साथ या ऐसे पराठे के साथ भी खाएंगे, बहुत अच्छी लगती है। आप इसे सफ़र में भी कैरी कर सकते हैं, जैसे पूरी के साथ, पराठे के साथ इसे ले जा सकते हैं। इसके इसके अलावा आपको सब्ज़ी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये चटनी सभी के घरों में आमतौर पे महाराष्ट्र में खाया जाता है। इवन मुझे भी बहुत पसंद है और मैं बार-बार अपने घर में इसे बनाती हूँ। तो मैं इसे दाल चावल के साथ खा रही हूँ और मैंने यहाँ आलू की भुजिया रोटी ली, जिसके साथ ही बहुत ही टेस्टी लगता है। आप भी ट्राई करना। तो चलिए इस बनाते हैं। वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करिए। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे पाव किलो सिंगदाना लिया है। तो अच्छे से हमें इसे भून लेना है ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। तो चम्मच से अलटते पलटते हम इसे भूनेंगे ताकि ये जले नहीं। धीमी आंच पे इसे सिंगदाने को यानी मूंगफली को मैंने यहाँ पे भून लिया है। यहाँ पे आपको इतना भून लेना है ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। और यहाँ पे हम इसे अब दूसरे प्लेट में निकाल लेते हैं और इसको जो छिलके हैं ना, इसे भी हम अलग कर लेंगे। इसे थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। इसके बाद छिलके हैं ना आसानी से निकल जाते हैं। अगर गरम-गरम आप निकालोगे तो नहीं निकलेंगे, ठंडा होने के बाद ये आसानी से निकल जाता है। तो यहाँ पे मैंने लिया है ब्लेंडिंग जार और इसमें मैंने इसे ट्रांसफ़र कर लिया है। तो एक मुट्ठी मैंने लहसुन लिया है छील के और एक मुट्ठी के तकरीबन कोई भी नमकीन ले लेना जो आपको पसंद हो। एक चम्मच भर के मैंने यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर लिया है तीखी वाली। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और यहाँ पे इसे हम पीस लेंगे और एक्स्ट्रा आपका कुछ भी नहीं डालना है। इतने ही चीज़ों से बहुत ही टेस्टी लगता है। मैंने यहाँ कोई कलर वगैरह ऐड नहीं किया है, इसी से ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो लीजिए हमारी सुपर टेस्टी सिंगदाने और lahsun ki chatni तैयार हो गई है। इसे हम मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये तो देखिए दोस्तों, इसे बनाने का अंदाज़ थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन इसका टेस्ट एक नंबर आता है। तो ये देखिए बन के तैयार हो गया है। तो चलिए बताती हूँ इसे कैसे मैंने यहाँ पे सर्व किया है। तो मैंने यहाँ पे लिया है दाल चावल रोटी आलू की भुजिया, थोड़े से प्याज। इस तरह से मैंने इसके साथ खाना है और मैं इसे दाल चावल में डाल के खाऊंगी, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप इसे वड़ा पाव के साथ भी खा के देखिए, बहुत अच्छा लगता है। जो वहाँ पे वड़ा पाव बिकता है ना, उसके साथ भी ये चटनी मिलती है। फ्रेंड्स, आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और पास ही बेल आइकन को फट से दबा दीजिए। और हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Bye bye, thanks for watching.